World cup में क्वालिफाई ना करने वाली वेस्ट इंडीज से भी India गई हार। क्या रोहित और कोहली के बिना ही टीम India बेकार?
कोई सेंस है इस बात की?
भाई अब नतीजे ऐसे निकलेंगे तो सेंस तो यही बनेगी ना। पर ये राहुल द्रविड़ क्या कर रहे हैं भाई वहां बैठे बैठे?
ये बिक गई है गवर्नमेंट।
हाँ भाई अब कुछ नहीं बचा इस गवर्नमेंट में। सूर्या भाई चल के राजी नहीं हो रहे हैं। शुभमन गिल की बैटिंग तो भाई मुझे लग रहा है अहमदाबाद में ही रह गई है, लेकिन क्या करें,
सह लेंगे थोड़ा सा।
पर ऐसे खेलेंगे तो कितना सहेंगे हम, हैं? और कैसे जीतेंगे World Cup? आइए डिस्कस करते हैं इस वीडियो में। तो वेस्ट इंडीज के बारबाडोस में ही खेला गया दूसरा ओडीआई, जहां सिक्का उछला इस बार वेस्ट इंडीज के हक में, और उन्होंने क्या चुना? वही सेम क्षेत्र रक्षण का फैसला। और India वाले भाई super smart, super duper smart, इस बार भाई बिठा दिया। मतलब जो रोहित शर्मा जो आपके कैप्टन होने हैं एशिया कप में, जो बिल्कुल बस आने ही वाला है, और World Cup में जो इस बार India में होना है, उनको भाई इन मैच प्रैक्टिस देने के बजाय उनको कहा भाई आप रेस्ट करो, आप वड़ा पाव खाओ नॉन स्टॉप, कोई टेंशन की बात नहीं है। चलो रोहित, हो सकता है रोहित शर्मा ने खुद भी बोला हो, लेकिन हो सकता है टीम मैनेजमेंट ने भी उनको बिठा दिया हो, क्योंकि राहुल द्रविड़ ने यही बोला कि हम कुछ परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन लगाना चाहते हैं ताकि हमें पता लगे कि एशिया कप में कौन बंदा किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है और उसको हम ले सकते हैं या नहीं। चलो ठीक है, मान लिया बात लॉजिकल है, लेकिन विराट कोहली तो फिट है, उनको तो खिला दो भाई, उनकी तो प्रैक्टिस करवाते रहो, उनका बल्ला बोलते रहना चाहिए भाई, बहुत जरूरी है। पाकिस्तान के खिलाफ विराट कोहली के बिना नहीं टिक पाती है भाई India की गाड़ी। तो चलिए मैच के बारे में भी आपको बता देते हैं। तो सेकंड ओडीआई में India करने आई पहली बैटिंग, जहां पे रोहित शर्मा थे नहीं ऑब्वियसली, तो ईशान किशन और शुभमन गिल ने करा ओपन India के लिए, और एक अच्छी ठीक ठाक साझेदारी जो थी वो आते ही इन साझेदारी बल्लेबाजों ने बना दी, ओपनिंग बल्लेबाजों ने। ईशान किशन 55 रन मारे 55 गेंदों पे। उसके बाद शुभमन गिल जिन्होंने मारे 49 गेंदों पे 34 रन। तो शुभमन गिल ठीक है, मतलब अगर बाकी का स्कोर कार्ड मैं आपको सुनाऊंगा तो आपको लगेगा शुभमन गिल ने ठीक ठाक ही रन मार दिए हैं वहां पे, पर जो पहला विकेट जहां पे गिरा India का 90 रन पे जाके, तो जो एक बहुत बढ़िया एक नींव जो India की टीम के ओपनर्स ने दे दी थी ईशान किशन और शुभमन गिल ने मिलके, वो भाई बिल्कुल जीरो कर दी, क्योंकि अगले वन डाउन पे आए, किसको मौका मिला? पूरे India के चहीते राजस्थान के मशहूर संजू सैमसन को। अब भाई संजू सैमसन को या तो मौका नहीं मिलता है, अब जब कुल मिला के ईशान किशन के होते हुए भी संजू सैमसन को मौका मिला तो भाई 19 गेंदों पे 9 रन मार के संजू सैमसन चले गए भाई, अपनी विकेट देकर भाई ब्रैंडन किंग के हाथ में कैच। उसके बाद भाई टू डाउन पे, मतलब out of nowhere permutation and combination को देखते हुए अक्षर पटेल को मौका मिला भाई, 8 बॉलों पे 1 रन मारा भाई अक्षर पटेल ने। उसके बाद आए कप्तान, मतलब टी ट्वेंटी के तो फ्यूचर कप्तान है ये, लेकिन इनको ओडीआई में भी मौका दिया कि चलो व्हाइट बॉल का प्रॉपर तरीके से कैप्टनसी भी देख ले इनकी। तो भाई हार्दिक पांड्या जिनका बल्ला भी भाई बहुत समय से शांत है, उन्होंने भी 14 बॉलों पे मारे 7 रन। तो उसके बाद वहां पे जब थर्ड फोर्थ डाउन की बारी आई तब जाके भेजा गया सूर्य कुमार यादव। तो जो बंदा आपको टू डाउन पे देखना चाहिए वो आपको दिख रहा है फोर्थ डाउन पे। तो भाई ये ये जो थिंक टैंक बैठा हुआ है, ये जो स्काउट्स बैठे हुए हैं, ये जो सिलेक्शन कर रहे हैं, ये किस तरीके से, किस बिना पे क्या सोचते हुए कर रहे हैं, ये भाई बिल्कुल समझ नहीं आ पा रहा है मेरे को। तो सूर्य कुमार यादव भी आए, 25 बॉलों पे 24 रन मारे। तो भाई सूर्य भाई की भी मतलब वो टी ट्वेंटी वाली फॉर्म, या तो उनको उसी तरीके से ताबड़तोड़ तरीके से खेलना पड़ेगा कि भाई 24 बॉलों में 50 रन मारे, 60 रन मारे, वो अपनी टी ट्वेंटी के तरीके से ही खेले, या तो तब मतलब है, क्योंकि रन बॉल तो इन्हों नहीं, इनसे भाई कतई नहीं खेले जा रहा है भाई। तीन चौके इन्होंने ज़रूर मारे, लेकिन 24 रन पर इनको भी जाना पड़ा। रविंद्र जडेजा जो कि हर मैच में मारते हैं, तो इस मैच में इन्होंने 10 मारे, तो जडेजा को रहने दे सकते हैं। तो भाई वहां पर जडेजा ने 10 मारे, शार्दुल ठाकुर ने 16 मारे, उन्होंने भी भाई as a part time batter तो अपना काम कर दिया शार्दुल भाई ने भी। उसके बाद कुलदीप यादव आठ, उमरान मलिक गोल्डन डक और उसके अलावा मुकेश कुमार ने मारे छह रन सात गेंदों के ऊपर। तो कुल मिला के India की पारी जो 90 रन पर एक भी विकेट नहीं गिरी थी, वो कुल मिला के एक सौ इक्यासी रन पे समाप्त हो गई। पर भाई उसके बाद भी सब लोग ये कह रहे थे कि मेरे भाई आप ये देखो, ये पिच कितनी खराब है, पिछले मैच में 115 रन पे निपट गए थे ये लोग, 115 रन का टारगेट था जिसको बनाने में India की भी पांच विकेट थे, पिच बिल्कुल डेड है और 181 तो हमने बहुत ज्यादा रन बना दिए। पर भाई बिल्कुल जब वेस्ट इंडीज आई तो भाई ऐसा तो लग रहा है या तो पिच बदल दी, या तो वक्त बदल दिए, या तो जज्बात बदल दिए, या जिंदगी बदल दी भाई। क्योंकि ब्रेंडन किंग आए, उन्होंने 15 रन मारे, काइल मेयर्स ने 36 मारे भाई 28 गेंदों के ऊपर। उसके अलावा शाई होप जो कैप्टन है, विकेट कीपर है भाई, इन्होंने खेली कप्तानी पारी 80 गेंदों के ऊपर 63 तिरसठ रन मारे और भाई अपनी टीम को जिता के ले गए। उसके अलावा भाई कार्टी ने भी पैंसठ गेंदों पे 48 रन का उनका साथ दिया। तो भाई चार ही विकेटें गिरी वेस्ट इंडीज की और वो जो है वो मैच जीत गई। तो भाई India अगर रोहित शर्मा और विराट कोहली जो कि अभी भी अपनी ग्रेटेस्ट फॉर्म में नहीं है, अगर वो दोनों ना होने के बावजूद India इस तरीके से खेल रही है और उस टीम से हार रही है जो कि क्वालिफाई भी नहीं कर पाई ओडीआई World Cup के लिए मेन स्टेज पे, अगर हम उनसे भी हार जाएंगे तो भाई ऐसे कैसे जीतेंगे World Cup? माना World Cup India के अंदर हो रहा है और आपके पास बहुत सारे लोग हैं जिनको आप कंटेंशन लिस्ट में डाल रहे हो कि इसे खिलाएंगे, इसे खिलाएंगे, इसे खिलाएंगे, और इसके अलावा आपके पास एशिया कप भी है। लेकिन भाई रोहित शर्मा और विराट कोहली को जितने मैचेस की भी प्रैक्टिस मिल सकती है कि इन मैच की प्रैक्टिस, तो वो तो भाई उनको देनी ही चाहिए। आपकी क्या राय है भाई, अगर ऐसे ही खेलती रही तो तब भी क्या Team India जीत जाएगी World Cup? ये आप कमेंट सेक्शन में बताओ। और भाई अगर नहीं तो भाई और क्या तरीका है, क्या किसे खिलाना चाहिए, और दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, थर्ड डाउन, फोर्थ डाउन की जो ये पोजीशन फंसी हुई है इस पे किसे खिलाना चाहिए, ये आप लोग बताइए कमेंट सेक्शन में। तब तक भाई Uncut पे लिए हम आपके लिए क्रिकेट की बढ़िया बढ़िया वीडियोस लाते रहेंगे। मैं हूं Prashant Kapoor और आप देख रहे हैं Uncut.